मैं आपका वेक्टर को रिविजिट कर रहा हूँ। इसमें एक ना प्रॉब्लम डिस्कस करता हूँ। जैसे कि देखो ये तुम्हारा बोलो ये क्या है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये मान लो एफ वन है, ठीक है बच्चों, और ये तुम्हारा दिया है एफ टू दिया हुआ है, ये एंगल मान के चलो ये आपका 30 डिग्री और ये थीटा, ठीक है। अब देखो इसका जो दोनों का रिजल्टेंट जो दिया हुआ है ना, ये टोटल आपका 80 रूट थ्री है और पूरा का पूरा ये वाई डायरेक्शन में है। अब तुम्हें क्या करना है, एफ टू का जो है ना मिनिमम वैल्यू निकालना है डियर स्टूडेंट्स, ठीक है, और थीटा का भी वैल्यू निकालना है और एफ वन का भी वैल्यू निकालना है। तो देखो ये ऑलरेडी दिया हुआ है तुम्हारा, ये एटी रूट थ्री जो है ना टोटली हंड्रेड परसेंट डायरेक्टेड है वाई डायरेक्शन में। तो ये सब थोड़ा ध्यान दो। अब जैसे मान लो तुम्हारा बताओ इसमें सॉल्व जब करना चाहोगे तो ये एफ वन का जो कंपोनेंट कितना होगा, ये तो आपका एफ वन साइन थर्टी हुआ ना, ठीक है बच्चों, और ये कितना हुआ, ये एफ टू कॉस थीटा, ये एफ टू साइन थीटा हुआ। तो बोलो ये दोनों को इक्वेट करोगे तो F two sine theta is equal to F one by two हुआ। तो बोलो एफ वन की वैल्यू कितनी आ गई, बोलो यार, तो एफ वन की वैल्यू आ जाएगी two F two sine theta, ठीक है। तो चलो बताओ ये लिख दो आप यहाँ पर F one is equal to two F two sine theta, ठीक है। आ, ये हो गया, एक minute, F one is equal to two F two sine theta. चलो ये मैंने वैल्यू यहाँ पर सेट कर दिया। अब बताओ तुम्हें अब क्या करनी होगी, अब तुमको ये जो दोनों कंपोनेंट्स है, इसका एफ वन का ये वाली कंपोनेंट क्या होगा, ये होगा तुम्हारा F one cos thirty and plus ये एफ टू की ये वाली कंपोनेंट क्या होगा, एफ टू कॉस थीटा, ठीक है, ये कंपोनेंट होगा। और ये मिल करके आपका क्या होना चाहिए, एटी रूट थ्री, ठीक है, ये जो होना चाहिए, एक मिनट, ये आपका एफ वन, एफ वन का हो गया तुम्हारा आ, ये component F one cos thirty degree and plus F two cos theta is equal to ये हो गया एटी रूट थ्री। चलो ठीक है, अब इसका वैल्यू पुट कर दो, इसमें तुम्हारा एफ वन की वैल्यू पुट कर दो, कितना आएगा two F two sine theta ना, एफ वन की वैल्यू आ रहा है two F two sine theta, ठीक है। तो आ, इसमें कॉस थर्टी, तो ये पहले F one root three by two and plus F two cos theta is equal to eighty root three, ठीक है बच्चों। चलो अब ये एफ वन की value two F two sine theta into root three by two plus F two cos theta is equal to eighty root three, ठीक है, सही है। तो आपका ये टू टू कैंसिल हो गया, ठीक है, टू टू कैंसिल हो गया, और इसमें आपको इसका एफ टू कॉमन ले लो and root three sine theta plus cos theta is equal to eighty root three, ठीक है। चलो ये हो गया आपका eighty root three is equal to is equal to eighty root three, ठीक है बच्चों। अब ये करो ऐसा तुम इसको, अब ये एफ टू इसमें निकाल लो, F two is equal to क्या हो जाएगा, F two is equal to eighty root three by, चलो F two is equal to eighty root three divided by क्या हो जाएगा, root three sine theta plus cos theta, और root three sine theta plus cos theta, ठीक है स्टूडेंट। अब क्या करोगे तुम्हें, अब थीटा तो अब इसमें क्या करोगे, कुछ आइडिया लग रहा है? अब देखो इज इक्वल टू करोगे एटी रूट थ्री, अब ऐसा करो इसको एक सिंगल फंक्शन बना दो, रूट थ्री एक कोफिशिएंट वन है ना, तो ये रूट थ्री का whole square plus one square, तो ये तो टू हो गया। तो ऐसा करो इसको तुम आ, लिखो two root three by two sine theta plus one by two cos theta, ठीक है। तो इज इक्वल टू एट, मतलब ये तो कैंसिल होगा तो कितना हो जाएगा forty root three and this is the value of the F two, right. तो फोर्टी रूट थ्री और ये साइन थीटा एंड कॉस कितना हो जाएगा, ये thirty degree, cos thirty degree plus cos theta और साइन थर्टी डिग्री, ठीक है। तो ये sine A cos B plus cos A sine B, तो बोलो क्या हो जाएगा साइन ए कॉस बी, तो is equal to forty, F two is equal to forty root three और साइन थीटा प्लस क्या हो जाएगा student, sine A cos B cos A sine B thirty degree, ठीक है। तो देखो ये तुम्हारी वैल्यू बोलो कितनी आ गई बताओ, ये आ गया तुम्हारा एफ टू की वैल्यू बोलो forty root three upon sine and theta plus thirty degree. तो देखो तुमको इसकी मिनिमम वैल्यू निकालनी है, क्या डियर स्टूडेंट्स इसकी क्या वैल्यू निकालनी है, मिनिमम वैल्यू निकालनी है, राइट। तो मिनिमम वैल्यू जो तुम्हारा होगा ये तभी होगा जब ये क्या होगा, मैक्सिमम होगा, ये वन होगा और ये theta plus thirty degree is equal to ninety degree होने वाला है, ठीक है। तो इसका मतलब theta is equal to sixty degree. तो देखो ये आंसर मिल गया। उसी तरीके से तुम्हारा अब ये तो वन हो गया, तो F two is equal to बोलो क्या हो जाएगा forty root three, F two is equal to forty root three और अपना F one is equal to two कितना आया था भाई, F one is equal to two, जैसे ये रिजल्ट आया था F one is equal to two F two sine theta, right. तो टू इंटू एफ टू की value forty root three and sine sixty degree, ये रूट थ्री बाई टू, तो टू टू गया, फोर्टी इंटू थ्री तो वन ट्वेंटी, राइट। तो देखो इसमें कैसे हम लोग आ, इसको क्या करते हैं, आ, मतलब Minima इसको फंक्शन को खास करके ट्रिगो का यूज करके, और चाहो तो तुम इसको जो नीचे वाला जो टर्म था उसको डिफरेंशिएट करके भी ये कर सकते हो, जैसे कि अपना कुछ क्या वो साइन थीटा प्लस समथिंग आया था, ठीक है। एक बार आप ट्राई करना, नीचे वाला जो है उसको मैक्सिमम मैक्सिमा करने के लिए डिफरेंशिएट करके जीरो करेंगे, राइट। Okay, thank you.